DSA नहीं आता तो आपकी सैलरी नहीं बढ़ती या फिर आपको इंक्रीमेंट अच्छे नहीं मिलते। अगर आपको वो चीज पता नहीं होगी तो आप अच्छे डेवलपर नहीं बन सकते या फिर आपको कंपनीज में काम नहीं मिलेगा, सॉफ्टवेयर डेवलपर की पोस्ट पर नहीं जा सकते।
ऐसा अगर आपको
कोई प्रॉब्लम दे दी जाती है तो आप उसको सॉल्व किस तरह से करते हो।
इसी तरह से
सबसे जब आप किसी भी कंपनी में काम कर रहे होते हो ना, तो आप दिन भर DSA नहीं यूज कर रहे।
होती है।
जैसे मैं अगर फैंग कंपनीज की बात करूं, अमेज़न, DSA का कभी ऐसे साइट से कोर्स नहीं खरीदा, ना ही मैंने कभी साइड बाय साइड जाकर इसको पढ़ा।
तो मैंने माइक्रोसॉफ्ट और ना
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आज आप सबका मेरे इस वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे how much DSA is required for a backend developer and can we manage without it। तो सबसे पहले मैं आपको ये चीज कहना चाहता हूं कि मैं अगर आपको पर्सनल एग्जांपल दूं तो मैंने DSA का कभी ऐसे साइट से कोर्स नहीं खरीदा, ना ही मैंने कभी साइड बाय साइड जाकर इसको पढ़ा और ना ही मुझे अभी तक DSA की प्रॉपर नॉलेज भी है। और मैं अपनी ही बात नहीं करूंगा, मेरे साथ जितने भी लोग काम कर रहे हैं या फिर जितने मेरे दोस्त हैं उनको भी DSA इतना ज्यादा क्लियर नहीं है, but still they can manage to get a job। वो अभी भी जॉब कर रहे हैं। उनको अभी मैं आपको ये भी चीज बताऊं कि कोई 7-8 साल एक्सपीरियंस बंदा है, वो भी डेवलपर की पोस्ट पे बैठा है, वो भी वो सारी चीजें कर रहा है, स्टिल उसको DSA नहीं आता। It means कि DSA के बिना आप मार्केट में सर्वाइव कर सकते हो। बहुत ज्यादा जॉब्स होती हैं जो कि DSA को इतना ज्यादा प्रेफर नहीं करती। और उसके बाद मैं आपको ये चीज कहना चाहता हूं कि DSA is just a concept जिसके बेसिस पे वो आपकी लॉजिकल एबिलिटी चेक करते हैं कि आप किसी भी एक प्रॉब्लम, अगर आपको कोई प्रॉब्लम दे दी जाती है तो आप उसको सॉल्व किस तरह से करते हो। सबसे ज्यादा वो ऑप्टिमाइजेशन पर फोकस करते हैं कि कोई भी अगर आपको डाउट दे दिया जाए तो सबसे ऑप्टिमाइज वे में आप किस तरह से सोच सकते हो। जब आप DSA की प्रॉपर प्रिपरेशन कर लेते हो तो आपको वो सारे के सारे कंसेप्ट समझ में आ जाते हैं। और अगर मैं एक्सपीरियंस वंस की एग्जांपल लूं तो वो शायद उन्होंने वो सारे के सारे कंसेप्ट इंप्लीमेंट करके देख लिए होंगे, लेकिन उनको उसका नेमिंग कन्वेंशन नहीं पता। अगर मैं अपनी ही बात करूं तो जैसे मैं पाइथन डेवलपर हूं तो मुझे अगर आप लिस्ट या फिर स्ट्रिंग के बेसिस पे कोई भी प्रॉब्लम दे देते हो तो मैं उसको रिजोल्व कर ही दूंगा। अगर आप रियल टाइम सिनेरियोज में भी कोई प्रॉब्लम मुझे दे दोगे तो मैं ट्राई कर सकता हूं कि किस तरह से उनको रिजोल्व किया जाना चाहिए। अगर मुझे DSA नहीं भी आता मैं वो भी सब चीजें कर सकता हूं। शायद मुझे उसका नेमिंग कन्वेंशन ना पता हो कि ये DFS approach है या फिर ये बाइनरी ट्री वाली अप्रोच अप्लाई कर रहा हूं, लिंक्ड लिस्ट वाली अप्रोच अप्लाई कर रहा हूं, शायद मुझे वो सब चीजें नहीं पता होंगी, लेकिन उस प्रॉब्लम को किस तरह से ऑप्टिमाइज वे में मेरे अकॉर्डिंग सॉल्व करना है मैं वो चीजें कर सकता हूं। तो इसी तरह से जब आप किसी भी कंपनी में काम कर रहे होते हो ना, तो आप दिन भर DSA नहीं यूज कर रहे, आपको कंसेप्ट के बारे में पता होता है, कभी कभी उसकी जरूरत पड़ जाती है, लेकिन ज्यादा से ज्यादा आपको अपना ही दिमाग लगाना पड़ता है कि इस चीज को मैं ऑप्टिमाइज वे में किस तरह से कर सकता हूं। ये सिर्फ आपकी प्रेपरेशन के लिए होता है कि आपकी लॉजिकल एबिलिटी किस तरह से बन सकती है, आप किस तरह से वो सब चीजें इंप्लीमेंट कर सकते हो। लेकिन इन दी एंड जो सब चीजें मैटर करती हैं वो होता है आपका दिमाग कि आप उस पर्टिकुलर प्रॉब्लम को किस तरह से सॉल्व कर सकते हो, चाहे आप उसको DSA की मदद से करो या फिर उसके बिना भी करो, कोई मतलब कंपनी वालों को नहीं होता, उनको सिर्फ इन दी एंड रिजल्ट ही चाहिए होता है। लेकिन हाँ, बहुत ज्यादा कंपनीज में एंट्री करने के लिए DSA की बहुत ज्यादा जरूरत होती है कि जब आप एंट्री ही करने जाओ तो वहां पर आपसे DSA के कंसेप्ट ही पूछे जाते हैं। अगर आपको उनके बेसिस पे कुछ भी नहीं आता तो आपकी एंट्री ही नहीं होती। तो इसलिए उस कंपनी में जाने के लिए आपको DSA की जरूरत होती है। जैसे मैं अगर फैंग कंपनीज की बात करूं, अमेज़न, माइक्रोसॉफ्ट, तो यहां पर तो DSA की बहुत ही ज्यादा जरूरत होती है। तो without DSA I don't think कि आपको ऐसी कंपनीज में एंट्री करने का मौका भी मिलेगा। लेकिन जिन कंपनीज में DSA की जरूरत नहीं होती एंट्री करने के टाइम पे, आप वहां पर बहुत आसानी से जा सकते हो और IT में रहकर सर्वाइव कर सकते हो। विद एक्सपीरियंस शायद जो कंसेप्ट आपने DSA में नहीं पढ़े होते, शायद आपको वो सारे के सारे कंसेप्ट इंप्लीमेंटेशन करने के लिए उसकी दे दी जाती है किसी भी कंपनी में, तो आपको वो सारा का सारा कंसेप्ट कवर हो जाता है। जब आप किसी भी कंपनी में काम करोगे तो आपको अपना कुछ दिमाग लगाकर कुछ चीजें डेवलप करनी होती है, कई बार वो सब चीजें इंटरनेट पर अवेलेबल नहीं होती, तो वहां पर आपकी ये लॉजिकल एबिलिटी या फिर जिस तरह से भी आप वो लॉजिक बना सकते हो, वो सारी की सारी चीजें बहुत ज्यादा काम में आती हैं। और इन दी एंड मैं आपको यही चीज कहना चाहता हूं कि DSA is not a mandatory thing कि जिसके बारे में आपको पता ही होना चाहिए। अगर आपको वो चीज पता नहीं होगी तो आप अच्छे डेवलपर नहीं बन सकते, या फिर आपको कंपनीज में काम नहीं मिलेगा, सॉफ्टवेयर डेवलपर की पोस्ट पर नहीं जा सकते, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। ऐसा नहीं होता, उसके बिना भी आपको जॉब मिल सकती है। लेकिन हाँ, अगर आपको DSA आता होगा तो इससे अच्छी कोई बात नहीं होगी, लेकिन इसको ऐसे बिल्कुल भी कंसीडर मत कीजिएगा कि यार अगर मुझे DSA नहीं आता तो मेरा करियर खराब, या फिर मुझे कुछ भी नहीं होगा, या फिर मैं कोडिंग में नहीं जा सकता। ऐसा नहीं होता, उसके बिना भी लोग सर्वाइव कर रहे हैं और आप भी सर्वाइव कर सकते हो। लेकिन हाँ, ट्राई कीजिएगा कि अगर आप कर सकते हो DSA तो उसको ज्यादा प्रेफर कीजिएगा, लेकिन अगर नहीं भी कर सकते तो उसके अलावा आप लैंग्वेजेस सीख सकते हो जो कि आम कंपनीज में बहुत ही ज्यादा यूज की जाती है। और इन टर्म्स ऑफ सैलरी ऐसा भी नहीं है कि अगर आपको DSA नहीं आता तो आपकी सैलरी नहीं बढ़ती या फिर आपको इंक्रीमेंट अच्छे नहीं मिलते, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता। वो सोलली डिपेंड करता है कि आपको किस तरह से प्रोजेक्ट मिला है, आपने प्रोजेक्ट में क्या क्या काम किया है, उन सब चीजों पे डिपेंड करता है। जब आप एक्सपीरियंस हो जाते हो तो ये सारी की सारी चीजें इतनी ज्यादा मैटर नहीं करती जितना आपका प्रोजेक्ट मैटर करने लग पड़ता है। तो अभी के लिए अगर आप एक फ्रेशर हो या फिर अगर आपको थोड़ा सा एक्सपीरियंस है तो DSA पे थोड़ा बहुत फोकस कर सकते हो। लेकिन अगर आपको लगे कि यार मेरे बस का ये नहीं है या फिर मुझसे नहीं होगा, फिर भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं होती। उसके अलावा भी बहुत ज्यादा चीजें होती हैं जो कि आप कर सकते हो। वेब डेवलपमेंट में आप बहुत आसानी से जा सकते हो विदाउट यूजिंग DSA। बहुत आसानी से मैं भी गया था, मेरे बहुत सारे दोस्त गए हैं, तो आप भी जा सकते हो। लेकिन हाँ, अभी जब मैं इंटरव्यूज दे रहा था तो मैंने थोड़ा बहुत DSA के बारे में पढ़ा था, उन्हीं के बेसिस में बहुत ज्यादा प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी में हुई थी सिलेक्शन जहां पे DSA required होता है। तो आप भी ये चीज का ध्यान रखिएगा कि जब आप किसी भी एक ऐसी कंपनी को फोकस कर रहे हो जहां पर DSA की जरूरत है तो वहां पर आप उस अकॉर्डिंग ही प्रिपेयर करके जाइएगा। जैसे अगर आप अमेज़न या माइक्रोसॉफ्ट में SDE की पोस्ट पे जाने वाले हो तो ये चीजें आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होती हैं, तो इन सब चीजों का ध्यान जरूर रखिएगा। तो इसी के साथ आज के लिए बस इतना ही। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। इसी के साथ मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि मैं ऐसे ही वीडियोस आप तक और भी लेके आ सकूं। धन्यवाद।